दोस्तों, आपके पास बैंक का Atm नहीं है, फिर भी आप चाहते हैं अपना PhonePe account को बनाना, PhonePe account में अपना upi pin सेट करना, तो कैसे कर सकते हैं? तो सबसे पहले अपना PhonePe account को ओपन करेंगे और यहाँ से आपका देख लीजिए बैंक अकाउंट ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा। जाकि पहले आपको मोबाइल नंबर मांगा जाएगा, वो चीज़ सारा कुछ कर लीजिएगा मोबाइल नंबर डाल के, उसके बाद बैंक अकाउंट आपको बोला जाएगा, मांगा जाएगा। तो यहाँ से अपना कोई भी बैंक अकाउंट, जो भी आपका बैंक अकाउंट हो उसको आप चुन ले और उसी बैंक अकाउंट के ऊपर में क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा समय लगेगा फैचिंग में। फैचिंग जब हो जाएगा, देखिए फैचिंग हो गया है। फैचिंग होने के बाद आपके सामने ऐसा ऑप्शन आ जाएगा कि यहाँ से अपना डेबिट कार्ड का नंबर जो डालिए, अपना upi पिन बनानी बना लीजिए। आपके पास upi पिन बनाने के लिए डेबिट कार्ड है ही नहीं, तो क्या कीजिएगा आप, यहाँ देखिए छोटा सा लिखा हुआ है यूजिंग आधार नंबर, तो आप अपना आधार कार्ड का यूज कर सकते हैं। तो यहाँ आधार कार्ड के ऊपर में क्लिक करेंगे और यहाँ देखिए आधार कार्ड का नंबर बोला जाएगा कि Aadhaar number link with bank, यानी बोला जा रहा है कि आपका जो आधार कार्ड है वो बैंक के साथ लिंक होना चाहिए। अगर लिंक है तो उसका नीचे लिखा हुआ एक्सेप्ट और प्रोसीड, इसके ऊपर में क्लिक कर दीजिए। थोड़ा सा आपको समय लगेगा, थोड़ा सा वेट कीजिए। वेट करने के बाद आपको बोला जा रहा है आधार कार्ड का जो पहला छः नंबर जो होता है वो यहाँ पे फिलअप कर दीजिएगा और प्रोसीड के ऊपर में क्लिक कीजिए। चलिए आधार का हम पहला छः नंबर को डाल देते हैं। देखिए आधार का हम पहला जो छः नंबर है वो डाल दिए और प्रोसीड के ऊपर में जैसे क्लिक करेंगे तो बैंक के तरफ से दो ओटीपी आएगा, एक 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 बैंक के तरफ से आएगा, एक आधार कार्ड के द्वारा आएगा। देखिए मैसेज यहाँ आ रहा है, तो आपको ध्यान रखना है। यहाँ से देखिए सबसे पहले आपको जो है दो ओटीपी आ गया और दोनों ओटीपी इतना जल्दी जल्दी आएगा कि आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, तो इसी को ध्यान रखिएगा। सबसे मेन चीज़ यही है, यहीं पे सब कोई गड़बड़ कर देते हैं जिसके कारण से upi पिन बनता नहीं है। तो यहाँ देखिए लिखा हुआ है इंटर सिक्स डिजिट का आधार ओटीपी। तो अभी मैसेज में जाएंगे, यहाँ मैसेज को खोलेंगे और आपको सबसे पहले देखना है, वहाँ बोला जा रहा है आधार ओटीपी, दो ओटीपी दोनों सेम सेम आएगा तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो आधार ओटीपी कौन है, देखिए आधार वाला है, यहाँ लिखा हुआ आधार ओटीपी, और यहाँ आधार ओटीपी कौन सा है वही उसी को याद कीजिए और वहाँ पर डालिए। तो और 10 मिनट का समय भी मिलता है तो आपको हड़बड़ नहीं करना है, तो आराम से अपना ओटीपी को यहाँ से देख लीजिए और आपको वहाँ पर फिलअप कीजिए। चलिए करके दिखाते हैं। आधार कार्ड का जो ओटीपी आता है उसको डाल दिए हैं। अब यहाँ से बोला जा रहा है सिक्स डिजिट का बैंक ओटीपी, तो फिर से हम मैसेज पे आएंगे और यहाँ देखिए उसी को ऊपर में जस्ट बैंक ओटीपी भी आया हुआ है। देखिए ये उसी के ऊपर में अभी जो यहाँ आधार ओटीपी है उसी के ऊपर में यहाँ बैंक का ओटीपी भी आया हुआ है। ओटीपी को भी डाल दिए हैं। अब यहाँ से बोला जा रहा है फोर डिजिट का कोई भी अपना upi पिन आप सेट कर ले। तो चलिए फोर नंबर का कोई भी upi पिन दो बार डाल देते हैं।
देखिए हम अपना दो बार अपना यूपीआई पिन सेट कर लिया है और यहाँ जैसे सही पे टिक मारेंगे तो अब थोड़ा सा वेट करना है और जो मेरा यूपीआई पिन है सेट हो जाएगा। तो यहाँ देखिए सही का टिक भी आ गया, यहाँ यूपीआई पिन सेट भी हो चुका है। तो आप देख लीजिए इस तरह से आप आराम से अपना यूपीआई पिन सेट कर सकते हैं और कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। और फिर भी कहीं कोई दिक्कत होता है तो आप कमेंट करके पूछ भी सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक comment subscribe जरूर कीजिएगा और हो सके तो किसी का भी मदद भी जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं एक अच्छे वीडियो के साथ नेक्स्ट डे में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।